क्या दोस्तों आप भी परेशान हैं? आपका जो मोटर है पानी नहीं उठा रहा, तो इसको आपको एक मिनट में ठीक कर सकते हैं। कैसे, मैं बताता हूँ। दोस्तों हम घर में यूज करते हैं पानी का मोटर, कोई बड़ा यूज करता है, कोई छोटा यूज करता है, यानी कि अपने हिसाब से, यानी जितना पानी चाहिए उसके हिसाब से यूज करता है। लेकिन अगर आपके पास में मोटर है, सिंगल फेज का हो या कोई सा भी मोटर हो, ठीक है, तो अगर आपका मोटर जो है पानी नहीं उठा रहा है तो आपको एक काम करना है, बाकी कुछ नहीं करना है। जैसा कि आप देख सकते हो, मोटर जो हमारी होती है उसका पानी नहीं उठाने का रीजन एक ही होता है कि जहाँ से वो पानी लेता है और पानी देता है वापस रिटर्न, यानी कि पानी लेके रिटर्न देता है, वहां पर कोई प्रॉब्लम है। अगर मोटर रनिंग भी नहीं है तो ये वाइंडिंग का प्रॉब्लम है या कुछ लाइन का वगैरह वो प्रॉब्लम है। पहले आपको ये चेक करना है कि आपकी मोटर जो है पानी नहीं उठा रही है तो वो रनिंग तो है, अगर रनिंग नहीं है तो पानी कैसे उठाएगी। मोटर रनिंग है, पानी नहीं ले रही, यानी कि पानी नहीं उठा रही, तो उसका एक कारण हो सकता है, यानी कि ऐसे तो बहुत सारे रीजन हो सकते हैं, लेकिन मेन चीज जो कारण है वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसा कि फर्स्ट में हमारे यही कारण आता है कि जो मोटर के आगे में जो ढक्कन लगा हुआ होता है, जहां से वो पानी लेती है, इधर से पानी लेती है उधर से देती है, उधर से लेती है इधर से देती है, आगे में ढक्कन लगा हुआ होता है, उसको ओपन करना है। उसके बाद में क्या करना है, जो उसका empular होता है, यानी कि जो अंदर घूमने वाला पानी को देने वाला, उसको निकालना है। उसको निकालने के बाद में जो सापट होती है मोटर की, जो रनिंग होती है सापट, उसमें क्या है, एक सील आती है, यानी कि अलग अलग नंबर की जो सील है, water sale बोलते हैं उसे, वो water sale आती है। तो आपको उस water sale को आराम से निकल जाएगी, उसमें कोई ज़्यादा कुछ करने का नहीं, आराम से निकल जाएगा। उसके बाद वो किस नंबर की है, वही नंबर का वापस न्यू डाल देना है या किसी से दुकान से वापस डलवा लेना है, ठीक है, वो सेल डालना है। उसके बाद में क्या करना है, वापस empular लगाना है, वापस वो ढक्कन है वो लगाना है। आपकी जो मोटर हंड्रेड परसेंट पानी उठाएगी, क्योंकि जो water sale होती है वही कट जाता है, वहां से वो एयर लेता है, यानी कि हवा लेना स्टार्ट कर देती है, तो पानी है वो नहीं उठा पाती। कारण ये होता है कि जो empular होता है, empular के छोटे छोटे पंखुड़ियां होती है, यानी कि उसको एक परसेंट भी एयर नहीं चाहिए तभी वो पानी उठाएगा। यानी कि अगर उसको जहां से पानी ले रही है और जहां से पानी दे रही है वहीं से उसको एयर लेना है तो वो पानी उठाएगी, बाकी पानी नहीं उठाएगी। अब बात आगे की, अगर ऐसा करने पर भी आपकी motor Pani nahin utha Rahi है तो आगे रीजन इसका, जो आपका सेक्शन पाइप होता है जहां से आप पानी ले रहे हैं, जहां से आप पानी ले रहे हैं उस पाइप को चेक कीजिएगा, यहां से लेके जहां से पाइप है वहां तक कहीं से पाइप कटा हुआ तो नहीं है, कहीं से लीक तो नहीं है, यह कर दिया। उसके बाद में आपको जाना वहां पे फुटबॉल, जहाँ पे आगे फुटबॉल लगा हुआ होता है, वहाँ पर जाना है कि फुटबॉल जो है अंदर में पानी रखता है या नहीं रखता, यानी कि जब कभी फुटबॉल का स्प्रिंग खराब हो जाता है तो वो पानी होता है उधर छोड़ देता है, यानी कि जितना बार मोटर लेता है लेता रहता है, मोटर बंद करने के बाद में पूरा पानी उधर चला जाता है रिटर्न। तो उस मोटर का अंदर जो घूमने वाला वो सिस्टम होता है उसके अंदर पानी नहीं रहता, पानी नहीं रहता तो वो रिटर्न पानी नहीं ले पाता, इसलिए वो भी रीजन हो सकता है, बार बार आपको पानी भी डालना पड़ता है। ये सब बहुत सारे रीजन, लेकिन मेन जो रीजन है वो है एयर लेने वाला, यानी कि एयर लेता है वहां से तो नहीं चलता है, इसलिए आपको वहां पर water sale यूज करना है और water sale लगा लेना है ताकि पानी ना निकले, ताकि एयर ना ले और आपका मोटर अच्छे से चले।